अगर आपके फ़ोन में बैटरी जल्दी ख़त्म हो जाती है, फ़ोन का स्टोरेज जल्दी भर जाता है या phone hang करने लग जाता है तो आप अपने फ़ोन की इस समस्या को चुटकियों में दूर कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, सही सुना आपने। आप अपने फ़ोन के प्ले स्टोर से बस तीन सेटिंग करके इस प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। ये सेटिंग कैसे करनी है मैं आपको अपने फ़ोन में करके दिखाऊंगा। इससे पहले आपको दोस्तों वीडियो को लाइक करना है और स्किप किए बिना वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहना है, जब भी ये ट्रिक आपको समझ में आएगी। तो चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों पहले नंबर की सेटिंग क्या है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। वह है आपके फ़ोन की बैटरी को इंक्रीज करना। जी हाँ दोस्तों, जब आप अपने फ़ोन को चार्ज करते हैं तो वो दो तीन घंटे में ही बैटरी जल्दी ख़त्म हो जाती है। आप इस परेशानी को समझ नहीं पाते हैं ना, आप बार बार फ़ोन को चार्ज किया करते हैं। इसके लिए दोस्तों जो मैं आपको प्ले स्टोर से सेटिंग करना बताऊंगा, एक बार ये सेटिंग ज़रूर ट्राई करके देखना, ये सौ परसेंट काम करती है। इसके लिए सबसे पहले आप लोगो वाले आइकन पर जाएंगे। लोगो पर क्लिक करने के बाद सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद जनरल वाले ऑप्शन में जाएंगे। जनरल में जाने के बाद आपके सामने ये ढेर सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन में जाना है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। दोस्तों प्ले स्टोर से हमें इतना ज़्यादा कोई इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन नहीं आती है, इसे आप बंद करके रखिए। इससे आपके फ़ोन की बैटरी और इंटरनेट डेटा दोनों ही बहुत कंज्यूम होगी। देन इसके बाद आपने थीम्स वाले ऑप्शन में जाएंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों ज़्यादातर लोग इसे लाइट पर करके रखते हैं, लेकिन आपको इसे डार्क पर क्लिक करके रख देना है। इससे आपके फ़ोन की बैटरी कम कंज्यूम होगी, आपके फ़ोन की बैटरी ज़्यादा चलने के चांस बढ़ जाते हैं। अब दोस्तों दूसरे नंबर की सेटिंग क्या है, मान लो कि आपके फ़ोन की स्टोरेज जल्दी भर जाता है, आप कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किए, उसे यूज करके फिर दोबारा से अनइंस्टॉल कर दिए। आप सोच रहे हैं कि हमारे फ़ोन से वह एप्लीकेशन डिलीट हो गई है, लेकिन आप गलत सोच रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, ये app आपके फ़ोन के अंदर ही है और आपके फ़ोन के स्टोरेज को घेर कर बैठी हुई है। इसके लिए आप सबसे पहले होम आइकन पर जाएंगे। होम आइकन पर जाने के बाद आपको ऊपर की side manage apps and device वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस, आपने ऊपर ही मैनेज पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको इंस्टॉल पर जाना है, देन उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको नॉट इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने ये ढेर सारी एप्लीकेशन दिखाई देंगी, जो पहले आपने इंस्टॉल करके फिर बाद में उसे डिलीट किए होंगे, जो आपके फ़ोन में स्टोरेज को घेर कर बैठी हुई है। स्टोरेज भर जाने पर भी आपका phone hang करने लग जाता है।
इसे आप एक एक करके सिलेक्ट कर आप यहाँ से डिलीट कर देना है। ओके, डिलीट करने में अगर ये ढेर सारी होंगी तो आपको थोड़ा सा टाइम भी लग सकता है, लेकिन आपके फ़ोन की स्टोरेज बढ़ जाएगी। एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना दोस्तों। अब आइए दोस्तों, तीसरी सेटिंग क्या है बात करते हैं। मान लो आप आपने कोई ऐसी एप्लीकेशन डाउनलोड कर ली है जिससे आपका फ़ोन रुक रुक कर चलता है, कोई फंक्शन काम नहीं करते, फ़ोन में ऐसी दिक्कतें ज़्यादातर से होने लगती हैं। इसके लिए दोस्तों आपको फिर से लोगों वाले आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऊपर से चौथे नंबर पर एक सेटिंग दिखाई दे रही होगी जिसका नाम है प्ले प्रोटेक्ट, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। देन इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने थोड़ा सा समय लेकर इस तरीके से दिखेगा, आप नो हार्मफुल ऐप्स फाउंड दिख रहा होगा। आपके फ़ोन में ये बंद होगा। ऐसे में जब आप कोई एप्लीकेशन, ऐसी एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा वायरस हो तो आपका फ़ोन स्लो चलने लगता है। ऑन करके स्कैन करेंगे। स्कैन करने के बाद ये थोड़ा सा टाइम लेगा और आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। जब आप अपने फ़ोन में नो हार्मफुल ऐप्स फाउंड आ जाए तो आप समझ जाए कि आपका फ़ोन सुरक्षित है, आपके फ़ोन में कोई दिक्कत नहीं है। इस तरीके से आप अपने फ़ोन में प्ले स्टोर के अंदर सेटिंग करके अपने फ़ोन को चला सकते हैं। मुझे उम्मीद है दोस्तों ये ट्रिक आपको समझ में आ गई होगी। अगर ये जानकारी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और साथ में अपने दोस्तों को शेयर भी करना। ऐसे इम्पोर्टेंट जानकारी के लिए बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।